ऑनलाइन कक्षा में स्वागत। आज हम Abhigyanshakuntlm के तीसरे चौथे अंक के तीसरे श्लोक का अध्ययन करेंगे। इसमें देखिएगा, अंतर्हिते शशिनी सैव कुमुदवती मे दृष्टिं न नन्दयति स्मरणीया शोभा इष्ट प्रवास जनिता अन्य अन्य अबला जनस्य दुखानि नूनम अतिमात्र सुदुस्सहानि। क्या कहते हैं देखिए, शशिनी अंतर्निहिते, चंद्रमा के अंतर्निह अंतर्हिते मतलब अस्त हो जाने पर, सा एव कुमुदवती, वह वही कुमुदवती यानी कि वही कुमुदनी, संस्मरणीयम शोभा स्मरण करने के योग्य, उसकी शोभा कैसी है, स्मरण करने के योग्य होती है। और इस प्रकार से स्मरणीय शोभा वाली मे दृष्टुम मेरी दृष्टि को नानंदयति आनंदित नहीं करती है। यानी कि चंद्रमा के अस्त हो जाने पर वही कुमुदवती या वही कुमुदनी जो कैसी है, जिसका जिसकी शोभा नष्ट हो गई है और केवल स्मरण करने योग्य है उसकी शोभा, ऐसी वह कुमुदनी मुझे क्या है, ना मैं दृष्टि मेरी दृष्टि को ना नंदयति आनंदित नहीं करती है। इष्ट प्रवास जनिता अन्य अबला अबला जनस्य दुखानि नूनम अतिमात्र सुदुस्सहानि। क्या कहते हैं, नूनम निश्चय ही, इष्ट अबला जनस्य यानी कि स्त्री जनों को, इष्ट प्रवास जनिता प्रियतम के प्रवास से उत्पन्न जो दुख है, दुखानी उत्पन्न दुख जो है, अतिमात्र अतिमात्र यानी कि अत्यंत असह्य दुस्सहानी कठिनाई से सहन करने योग्य होता है। यानी कि चंद्रमा के अस्त हो जाने पर वह ही जो पहले विकसित फूलों वाली थी, ऐसी कुमुदनी स्मरण करने के योग्य कांति जिसकी ऐसी अर्थात नष्ट हो गई है कांति, ऐसी वह कुमुदनी मेरे नेत्रों को आनंदित नहीं करती है। निश्चय ही स्त्री जन के प्रिय के प्रवास जन्य से उत्पन्न जो दुख है वो अत्यधिक कठिनाई से सहन करने योग्य होता है। क्या कहते हैं देखिए, वही जो इससे पूर्व में आपने पढ़ा था कि जो सूर्य है वो अस्ता अस्त चल शिखर की ओर जा रहा है, उसका वर्णन था कि दो प्रकार के एक साथ उत्पन्न और उत्पन्न होना और अस्त होने वाले जो हैं ये जो है सूर्य का जो तेज है वो लोक को क्या है, अपनी सुख, सुखात्मक और दुखात्मक अनुभूति का को का स्मरण कराता है। उसी के आगे ये वर्णन किया गया है कि प्रातःकाल मुरझाई हुई कुमुदनी को देख करके कण्व का शिष्य कहता है कि चंद्रमा के अस्त हो जाने पर वही यह कुमुदनी जो कि चंद्रमा के उदय होने पर पूर्ण विकसित होकर के सभी के नेत्रों को आनंदित कर रही थी, अब ये क्या है, मेरी दृष्टि को आनंदित नहीं कर रही है। अब इसकी वह मनोहारी जो शोभा थी वह केवल क्या है, स्मरण की वस्तु बन गई है। वास्तव में स्त्रियाँ अपने प्रियतम के प्रवास से होने वाला जो दुख है उसको बड़ी कठिनाई से सहन करने में समर्थ होती हैं। यहाँ पर दुष्यंत रूपी चंद्रमा के चले जाने पर शकुंतला रूपी जो कुमुदनी है वह भी इसी प्रकार से अपने बाएं हाथ पर रखी हुए मुख वाली अत्यंत कठिनाई से दुख का अनुभव करती हुई कुम्हलाई हुई सी दिखाई देती है। यहाँ पर अबला पद का प्रयोग इसलिए किया गया है जिससे दुख का कठिनाई से सहन करना लक्षित होता है, अन्यथा सामान्य रूप से स्त्री जन ऐसा भी कहा जा सकता था। कुमुदनी को नायिका और चंद्र को नायक के रूप में यहाँ पर बताया गया है। नायक चंद्र रूपी है, सकल अंक है और फिर कुमुदनी उसके लिए मलिन हो रही है। नायक दुष्यंत भी सकल अंक है, किंतु शकुंतला उसके लिए विकुल विकल है। यहाँ पर चंद्र और कुमुदनी पर क्रमशः दुष्यंत और शकुंतला का आरोप किया गया है। धन्यवाद।